एग्रीगेट डिमांड एग्रीगेट सप्लाई में जो वर्ड्स याद रखने वाले हैं, ex post and ex ante, ex ex post है ना, तो पी है, पी का मतलब होता है बाद में, तो एक्स पोस्ट का मतलब बाद में, तो एक्चुअल बाद में पता लगता है। बजट पहले अनाउंस होता है एडवांस में, एक्स एंटे होता है, प्लान्ड होता है, और बाद में उसका आउटपुट आता है, वो होता है एक्चुअल। <coughs> तो याद रखना आपने। फिस्कल पॉलिसी और मॉनेटरी पॉलिसी के बारे में AD AS में बात की मैंने अभी आपको प्रीवियस वीडियो में बताया। प्री फिस्कल पॉलिसी होती है सरकार की पॉलिसी, सरकार बेटा taxes, expenditure of government, expenditure of government में सब्सिडीज भी आ जाती हैं, इसके साथ ही मैकेनिज्म चलाती है सारा, डिमांड को कम करना है, इंक्रीज करना है इकॉनमी में, वो इनके थ्रू करती है, दो इंस्ट्रूमेंट्स के थ्रू। मॉनेटरी पॉलिसी में सेंट्रल बैंक के जितनी भी पॉलिसीज़ हैं, मतलब जो क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव हैं, जो प्रीवियस चैप्टर में है, मतलब आपके बैंकिंग के, वो आपने यहाँ से मतलब दोनों चैप्टर्स में है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसलिए ये क्वेश्चन बन जाता है। तो ये आपने दोनों तरीके की पॉलिसी आ सकती है। किसके साथ ये क्वेश्चन आएगा? ये आएगा इन्फ्लेशनरी डिफ्लेशनरी गैप के साथ। कोई शेड्यूल नहीं बनाना होता, उसमें सिर्फ डायग्राम बनाना होता है। आप मेरी वीडियो चेक करो, प्लेलिस्ट में आई हुई है, वो ज़रूर आपने तैयार करना है, डायग्राम उसका ईजी है, ठीक है। ये थोड़ी मैंने मीनिंग्स लिखे हैं। फुल एम्प्लॉयमेंट क्या होती है, वॉलंटरी या इनवॉलेंट्री क्या होती है। फुल एम्प्लॉयमेंट में हर कोई काम कर रहा है, रेडी टू वर्क है, सबके पास वर्क है। वॉलंटरी में ये बंदों के पास ये they don't want to work actually, voluntary में ये है कि जानबूझ के नहीं काम कर रहे। इनवॉलेंट्री में क्या है कि they want work but don't have, काम करना चाहते हैं पर उनके पास काम नहीं है। तो ये आपने ज़रूर करना है। एक डेरिवेशन आ जाती है बेटा कई बार कि सेविंग कर्व से आप कंजम्पशन कर्व बनाओ। Outline the steps taken in deriving consumption curve from saving curve, explain the steps taken in derivation of consumption curve from saving curve. तो ये मैं आपको अभी सिखा देती हूँ नेक्स्ट वीडियो में कि ये कैसे करते हैं, और ये इंपॉर्टेंट है।